Hello everyone, welcome to our YouTube channel VK online paper. देखो यहाँ पे मैं आपको कुछ जानकारी देने वाला हूँ, उस जानकारी को पहले सबसे पहले आप सुन लीजिए। इस वीडियो को कुछ स्टूडेंट तो एप्लीकेशन पर देखेंगे और कुछ स्टूडेंट यूट्यूब चैनल पर देखने वाले हैं। कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये फर्स्ट वीडियो होने वाला है, फर्स्ट क्लास होने वाला है। BSc first year inorganic chemistry का जो एक एक टॉपिक है फर्स्ट यूनिट से वो स्टार्ट करने वाले हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ लिख रखा है, आपको अभी समझ में नहीं आएगा लेकिन मैं धीरे धीरे बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं कंप्लीट आपके सामने टॉपिक को बताता हूँ। ए टू जेड समझना है ना तो आपको स्किप नहीं करना है। अगर आप स्किप करोगे तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। तो मैं आपके सामने जो टॉपिक है वो बताता हूँ। पहला टॉपिक है आपका ठोसों में दोष, डिफेक्ट इन सॉलिड इंग्लिश में कहते हैं। हालांकि मैंने सभी से बोल रखा है कि मैं हिंदी में क्लास दूंगा, तो आप इंग्लिश वाले हो तो लिख सकते हो, लेकिन इंग्लिश में लिखने का बेनिफिट ये है, अगर आप लाइफ में आगे एमएससी वगैरह करते हैं तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट इससे हेल्प मिलने वाली है। तो ठोसों में दोष हम पढ़ने वाले हैं, इसको आप इंग्लिश में अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं। हालांकि मैं आपको ये समझाने के बाद पूरे अपने जो नोट्स है वो लिखाऊंगा, तो वीडियो को स्किप मत करिए, लिखिए। यहाँ पे डिफेक्ट इन सॉलिड जमा के इसमें लिख लीजिए ठोसों में दोष हम पढ़ने वाले हैं। जो ठोसों में दोष है वो दो प्रकार का एक तरीके से होता है, बिंदु दोष और रेखीय दोष। बिंदु दोष को हम कहते हैं पॉइंट और रेखीय दोष को कहते हैं लाइन। यहाँ पर बिंदु दोष है वो दो प्रकार का होता है। दो प्रकार का कौन कौन सा होता है, स्टाइकोमेट्री और नॉन स्टाइकोमेट्री। हिंदी में कहते हैं रस समीकरण मितीय और दूसरा है असमीकरणीय दोष, नॉन और स्टाइकियो, बस इसके आगे ए लग रहा है मतलब नॉन, ये होता है। लेकिन यहाँ पे मेन चीज यही आता है, जैसे ही आप बीएससी का शॉर्ट पेपर उठा के देखेंगे ना तो उसमें डायरेक्ट आपको लिख रहा है रस समीकरणीय दोष क्या है, असमीकरणीय दोष, अरस समीकरणीय दोष क्या है, क्योंकि थोड़ा बड़ा शब्द है ना तो बोलने में दिक्कत आती है, कंफ्यूज हो जाता है। तो अरस समीकरणीय और रस समीकरणीय दो है। इसके अंदर आपको पूरा शॉर्ट पेपर के अंदर बताया गया, ये सब कुछ नहीं बताया गया कहाँ से क्या आ रहा है। तो यही मेन इंपॉर्टेंट होता है क्लास लेने का, इसलिए बोलते हैं कि क्लासेस रेगुलर लो। और क्लास कैसी लग रही है जरूर बताना। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन पर दे रखा है, एप्लीकेशन को ज्वाइन कर लेना, उसमें डेली क्लासेज आ रही हैं, उनको आप पढ़ के अच्छे से पास हो सकते हैं। हम ये नहीं चाहते कोई बीएससी में फेल हो। ये फर्स्ट क्लास है इसलिए इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, वरना क्लासेज में ऐसा इंट्रोडक्शन नहीं चलता। अरस समीकरणीय और रस समीकरणीय, स्टाइकोमेट्री है, नॉन स्टाइकोमेट्री। अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है जो रस समीकरण मिति है, आपका जो दोष है वो चार प्रकार का होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है। डायरेक्ट सॉल्व पेपर में ये दो लिख रखा है, इसके अंदर से डायरेक्ट रस समीकरणीय मतलब कि स्टाइकोमेट्री यौगिक के बारे में बता रखा है, उसमें दो ही बता रखे हैं। क्या दो ही बता रखे हैं, फ्रेंकल और शॉटकी, क्योंकि दसवीं बारहवीं में आपने पढ़ा था तो मोस्ट फोकस शॉटकी और फ्रेंकल पे किया जाता है। जो रिक्ति का दोष है, अंतराकाशी दोष है, इन पर नॉर्मल फोकस किया जाता है और नॉर्मल बताया जाता है, तो ज़्यादा फोकस नहीं किया था शॉर्ट पेपर में, ये मेंशन भी नहीं कर रखा, तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ अच्छे से पढ़ो। शॉर्ट के दोष, फ्रेंकल दोष, रिक्ति का दोष और अंतराकाशी दोष ये होते हैं। इनके बारे में आप कंप्लीट लिखिए, मैं आपको कुछ इनके वो बताता हूँ एक तरीके से एग्जांपल लास्ट में समझाएंगे। पहले इनकी कुछ डेफिनेशन है, जैसे कि शॉर्ट के दोष क्या है, मेन चीज सबसे पहले ठोसों में दोष है क्या, उसकी डेफिनेशन लिखाएंगे। फिर उसके दो दोष है, इसके दो प्रकार है, बिंदु दोष और रेखीय दोष। तो रेखीय दोष और बिंदु दोष की परिभाषा लिखो। फिर बिंदु दोष दो प्रकार का है, रस समीकरणीय और असमीकरणीय।
अरस समीकरणीय, तो दोनों की परिभाषा लिखो। फिर उसके बाद है रस समीकरणीय, उसके चार है तो इनकी परिभाषा लिखो। उसके बाद इनके एक एक एग्जाम्पल समझाऊंगा, फिर आपके कंप्लीट टॉपिक समझ में आएगा, फिर नेक्स्ट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। तो अपने जो नोट्स है उनको मैं आपको लिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आप टॉपिक जमा लीजिए, ठोसों में दोष। तो मैं आपके सामने कंप्लीट आपको बता देता हूँ, मेरे जो नोट्स है वो आपके सामने कंप्लीट ए टू जेड में आपको गाइड करने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आप जमा लीजिए। और देखो मैं जो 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 क्लास आपको दे रहा हूँ दे रहा हूँ ना, सॉरी जबान फिसल जाती है बोलने में। तो सबसे पहले ठोसों में दोष, अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन जमाना है, सॉरी टॉपिक जमाना है, ठोसों में दोष। अब इसकी डेफिनेशन आपको लिखनी है। क्रिस्टल में अल्प, क्रिस्टल में अल्प मतलब थोड़ा, अपूर्णताएं अवश्य पाई जाती है। मतलब क्रिस्टल है जो जालक, क्रिस्टल जालक है, उसमें अल्प मतलब थोड़ी अपूर्णताएं अवश्य पाई जाती है। इन अपूर्णता इन अपूर्णताओं को ही ठोसों में दोष कहा जाता है। Defect in solid in Hindi, कहने का मतलब है कंप्लीट हिंदी में आपको बता रहा हूँ, इंग्लिश में मैंने आपको बता दिया डिफेक्ट इन सॉलिड इंग्लिश में है और ठोसों में दोष ये आपका हिंदी में है। क्रिस्टल में अल्प अपूर्णताएं अवश्य पाई जाती है, इन अपूर्णताओं को ही ठोसों में दोष कहा जाता है, ये आपकी परिभाषा इसकी हो जाती है। नेक्स्ट लिखो अगली लाइन, एक लाइन छोड़ के लिखना, ठोसों में दोष दो प्रकार का होता है। ठोसों में दोष दो प्रकार का होता है। फिर लिखो पहला पॉइंट ए, एक जमा के बिंदु दोष और दूसरा है रेखीय दोष। पहला है बिंदु दोष और दूसरा है रेखीय दोष। फिर नीचे लाइन, एक लाइन छोड़ के फिर दोबारा लिखो बिंदु दोष। फिर बिंदु दोष की आप डेफिनेशन लिखिए। क्रिस्टल में किसी परमाणु के चारों ओर आदर्श व्यवस्था में उत्पन्न दोष कोई, मतलब क्रिस्टल है, क्रिस्टल में किसी परमाणु के चारों ओर आदर्श व्यवस्था में उत्पन्न कोई दोष हो रहा है, उस दोष को क्या कहते हैं, बिंदु दोष कहा जाता है। लिख लिया। फिर अगला पॉइंट आपका जमाना है, बिंदु दोष दो प्रकार के होते हैं। अभी हम रेखीय दोष पे नहीं जा रहे, रेखीय दोष के बारे में अभी डिस्कस ही नहीं कर रहे। बिंदु दोष पढ़ा है, बिंदु दोष के दो प्रकार होते हैं। पहला लिखो रस समीकरण मितीय दोष, इसके बारे में कुछ डेफिनेशन लिखाता हूँ, फिर इसके बारे में पढ़ेंगे। इसके बारे में अभी डिस्कस नहीं कर रहे हैं, इसके बारे में आगे करेंगे, पहले इसके बारे में, क्योंकि बिंदु दोष पढ़ रहे हैं, दो प्रकार का है। तो पहला लिखिए रस समीकरण मितीय दोष और दूसरा है अरस समीकरणीय दोष, स्टाइकोमेट्री और नॉन स्टाइकोमेट्री। तो पहला जमाइए टॉपिक स्टाइकोमेट्री या फिर रस समीकरणीय दोष क्या है, उसकी परिभाषा आप लिखिए। वह दोष जिसके कारण क्रिस्टल में उपस्थित धनायनों धनायनों तथा ऋणायनों का अनुपात परिवर्तित नहीं होता है। मतलब कि धनायन है और ऋणायन है, इनका जो स्थान है एक तरीके से वो परिवर्तित नहीं होता है, मतलब इनका जो अनुपात है वो परिवर्तित नहीं होता है। इस प्रकार के दोष को स्टाइकियोमेट्री दोष या फिर रस समीकरणमितीय दोष कहा जाता है और ये चार प्रकार के होते हैं, ये चार प्रकार के होते हैं। उसमें आप पहला लिखो शॉटकी दोष, दूसरा लिखो फ्रेंकल दोष, तीसरा लिखो रिक्तिका दोष और चौथा लिखो अंतराकाशी दोष। ये लिखने के बाद फिर एक नंबर जमाओ दोबारा से, फिर लिखो शॉटकी दोष, फिर शॉटकी दोष की परिभाषा आप लिखो, शॉटकी दोष की परिभाषा लिखो। मैं डायग्राम भी आपको समझाऊंगा, पहले डेफिनेशन आप लिख लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आता रहता है। आप सभी को पता है कि बीएससी का जो रिजल्ट है कितना ख़राब रहता है, क्योंकि आप पढ़ते हैं लेकिन एग्जाम टाइम पे आप अगर रिवीजन भी नहीं करते हैं तो आपका रिजल्ट कितना ख़राब रहता है। राजस्थान यूनिवर्सिटी हो, चाहे अलवर, भरतपुर, कोटा यूनिवर्सिटी हो, सीकर हो, एम जी एस यू हो, चाहे एम डी एस यू हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, सभी में रिजल्ट की तो यही दिक्कत रहती है। ए शॉटकी दोष। अब शॉटकी दोष लिखो। यह दोष साधारण आयनिक ठोसों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इस दोष में धनायन और ऋणायन अपने स्थान से हटकर, धनायन और ऋणायन अपने स्थान से हटकर, अर्थात आयनिक यौगिकों के क्रिस्टल जब आयनिक के आयनिक यौगिकों के क्रिस्टल में जब विपरीत आयन सामान्य जालक स्थलों में अनुपस्थित हो जाते हैं तो क्रिस्टल में रिक्तिकाएं उत्पन्न हो जाती है। कहने का मतलब है इस तरीके से पूरा ड्रॉ हो रहा है, मैं आपको एग्जांपल में समझाऊंगा। उसमें से क्या है, वहां से धनायन और ऋणायन अपने स्थान से हट जाते हैं उन, और वहां पे क्या उत्पन्न हो जाती है, रिक्तिका, मतलब खाली स्थान वहां पर आ जाता है, रिक्तिकाएं उत्पन्न हो जाती है। इन रिक्तिकाओं को ही क्या कहा जाता है, शॉटकी दोष कहा जाता है। मैं आपको पूरा डायग्राम समझाऊंगा, उसमें आपको बताऊंगा, हालांकि आप समझ रहे होंगे। इस तरीके से स्ट्रक्चर्स आपका बन रहा है। यहाँ पे मैं पूरा स्ट्रक्चर आपको बना देता हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि एग्जांपल मैं शॉटकी दोष का आपको स्ट्रक्चर्स बना के बताऊँ तो आपको समझ में आ जाएगा।